किस तरह से पुल-फ रजिस्टर का यूस किया जाता था पहले डाटा में और अभी के डेट में यह एंसी हो जाते हैं क्योंकि डाटा को डारेट लाइन दी गई है सीप्यू से पहला 1.8 से पुल-फ रजिस्टर लगाए गए थे और 1.8 वोल्टे जैसे हैं और इस वाली प्रिंट को देखते तो घबडा जाते हैं बोलते हैं अरे बापरे मेरे से तो यार इतने सारे प्रिंट निकल गए और बूर्ड को रख देते किनारे और रूने लगते हैं सोचते है यह काम ही मेरे लाइक नहीं हो जहां यहां जहां मैं गोले लगा रहा हूं वहां जुरूर फोटो कीच लेगा और इसकी फोटो कीचने के पर यह यही चीज़ आपको आएगी कश्ची में ऑस दो से डीड़िए और यहां पर डीचकी इस टोड़िए वर सिप एम CC की लाइन ह और बह sitting here, ग्तरों बैज थानी हो, हम आपको 1.8 वोल्टेश देखने को मिलेंगे, यह पर 2.8 वोल्टेश देखने को मिलेंगे यह क्लॉक की लाइन हाँ, कमांड की लाइन हा, यह रिसेट लाइन है सिर्फा अपनी जित के Zित हो मार जित है मेरा फिटोर जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्ण हाई मैं यूडूब फैमली, कैसे आप सबी लोग यार सिर्फ कुछ मिनिट में क्या लगता है आपको आज क्या सिखा दू 153 BGA इसके वारे में तो एट इंफोर्मेशन बात करते हैं 153 की तो दोस्तों BGA का मतलब होता है बॉल गृट एरे जिसको हम IC की पड़िवासा में कहते हैं 153 मतलब यह है कि यह जो एक IC है जिसको हमें storage IC कहते हैं तो दोस्तों 153 का मतलब ही होता है यह जो एक storage IC है इसके अंदर आप basically आपके 153 बॉल से हैं सो इसलिए इसको 20 153 कहा जाता है यह बूर्ड में जब हम आई से निकालते हैं तो हमें कुछ इस तरह से दिखाई देती है बड़ अगर हम बात करें इसके बहुत सारे पार्ट या इसके बहुत सारे बॉल्स इसके एंसी होते हैं सो मैं आपको आज बताना चाहूंगा एंसी क्या होते हैं और कौन-कौन से पार्ट इसके यूज के जाते हैं बेसिकली इसकी इंपॉर्टेंट लाइन कौन सी है इसकी जो सीप्यू से आने वाली लाइन है वह कौन सी है जिससे इस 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 को एक सौटवेर के तुरू अब इसको प्रोगर्मिंग या री प्रोगर्मिंग की जा सके हैं अब मैं बात करूंगा कि भई वीजीए 153 में सबसे पहले आप यह डाटा देख लिए फिर उसके बाद में यह देखाऊंगा दोस्तों जब भी आप यह इसी निकालते हैं तो कहीं लोग बहुत डर जाते हैं श पूसते हैं कि यह कामी मेरे लाइक नहीं हो चोड़ देता हूं भई आप घवराना नहीं दोस्तों कभी पी ना आइसी निकले ना तो प्रिंट कभी उखरे ना तो बिल्कुल मत घवराईएगा क्योंकि अभी के जो बोडों में ज्यादा तर जैसे ही जतने ग्राउंड यू यूज के जा रहे हैं इसलिए अगर मैं आपको बता हूं यह जो सारे जो प्रिंट हैं यहां पर जो यूज किये हैं यहां पर जो सारे के सारे प्रिंट हैं जो आपको इसे ब्लैक दिखाए जा रहे हैं यह सारे प्रिंट एंसी हैं अब आप बूलेंगे एक इसी में इतने अब बात करेंगे कि दोस्तों इसमें इन्पोर्टेंट इन्पोर्टेंट पिन है अगर मैं उसकी बात करूंगा तो मैं यह व्यूडियो इसलिए लाया हूं ताकि आपकी घवरहाद दूर हो जाए और आपको इस व्यूडियो में एक सही और एक प्रोफेशनल जानकारी मिलें यह है वीजे 153 का पीडियाफ जिसमें आप देख सते हैं आप यहां पर एंसीज एंसीज सब में आपको एंसीज देखने को मिलेंगे और जहां अगर मैं वोल्टेज की बात करो तो आप एक कॉपी लेकर बैट जाए और हो सकता है कि इतने कम मिनिट में आप इतने सारी कुपे यह एक अगर मैं बात करूंगा यह मम आप में इसमें से भी वी सीसी को निकली में तो भी आप यह को करेक्ड कर सकते हैं इस Vcc Q में basically आपको 1.8 voltage मिलते हैं तो यह इसका पहला एक input voltage आपको देखने को मिलेगा दूसरा आपको एक Vcc मिलेगा Vcc, Vcc, so basically Vcc में आपको 2.8 voltage मिलेगा और यह voltage basically आपके set के हर LDO supply से मिलकर बनता है जो कि आपकी power IC बनाती है आपको 1.8 और 2.8 मिलकर बनते हैं तो यह आपको मिलना बहुत ज्यादा जोड़ी है और यह अगर यह अगर हट गए पूरे हट गए तो फिर आपकी MMC काम नहीं करेगी और आपके बोड में आटो पोड बन जाएगा इबाधान रखेगा जहां मैं गोले लगा रहा हूं वहां वहां जरूर फोटो खीच लिजेगा और इसकी फोटो खीचने के बाद यही चीज़ आपको काम में आएगी देखिए यह VCC यह VCC यह VCC यह VCC औ बात करूंगा यहां पर देखिए और यहां पर और अजरी नहीं है नहीं है यहां पर यह कियो है अब जानना चाहते हैं तो इसका रिजन मैं बताना चाहता हूं कि वीजेवब के साथ रेम नहीं लगाई गई है यहाँ पर इसलिए यह सारे पैट जो रैम के पैट है इसलिए जब भी भी बीजे वन फैटरी लगाई गई है तो इसके साथ जो रैम है वो अलग से दी गई है अब वो रैडमी 9A का सैट हो या फिर कोई पुराना सैट हो जैसे कि फॉर जमपर अब जब रैम कहां दी गई है तो रैम दो तरह दी जाती है या तो रैडमी 9A में एक अलग ही भारी तरीके से की अलग तरीके से लगा दी गई है दूसरा आपको यह रैम दी गई है सीप्यू के वोपर डूवल डेकर सो बिसिकली डूवल डेकर में जैसे कि अगर मैं आपको यहाँ पर एक सेट दिखाना राइन हो जिसे को मैं आगे इसको डाइग्रां में बहुत दिखा दूगा जिसमें भी आप जानते होंगे कि यह भीया बूल्ट की लाइन आप मैं ऐसी दिखा रहा हूं अगर देखा रही दोगलाए शैडंख वी से और फिर आपकी रिसेट की लाइन आपकी कमांड की इस तरह से और इस तरह से फिर data और data दोस्तों जीरो से लेकर data 7 तक अगर आप देखेंगे total 8 data होते हैं सो data 0 data 1 data 2 इस तरीके से बाकि सारी लाइंड डाटा ही होती है अगर मैं एक दो गोपन कि देखेगा तो एक डो तीन, चार पान चार पांच js7 develops fits यसलिए बारा जासे एक डो तीन, चार्शाय तशन साथकNow इसको हटा सच मेंट आपको सब्सक्राइब तेरा क्योंकि इसे नहिए एक 250 बें किया है दोस्तों अब इसमें आप देखेंगे तो यह बीजे यहां पर लगी हुई है यह मैं आपको जूम कर देता हूं यह देखें यहां पर यह बीजे लगी हुई है और अगर मैं यहां पर जूम करूंगा तो यहां पर क्या है रैम अलग से लगाई गई है मैं यहां पर र यहां पर नहीं होता है तो मुझे यहां पर लिखना पड़ेगा यू पंदरा जीरो एक और इसके बार यहां एंटर मानना पड़ेगा तो आप देखें यहां पर इम्मसी का डाटा आ गया है तो इसको डाटा को कॉपी में जबूर लिख लीगा कि जब से इंपॉर्टेंट डाटा आपका जो ममसी का है तो यह ही होगा जिसमें अगर आत में मंसी की बात करूँ तो यहां पर आप देखने को मिलेंगे यहां पर 2.8 व्ल्टेज एक क्लॉक की लाइन है और एक डीक श्प्लाइए यहां पर आपको देखने को मिलेगी तिक है दोस्तों उसके साथ आप देखें यह वी सएस्सारी लाइन ग्राउंड है VSSQ यह लाइन ग्राउंड है और यह देखे यह डाटा 0 से डाटा 7 तक कि आपको लाइन देखने को मिलेगी क्योंकि जब भी हम MMC को करनेट करते हैं अब इसके बाद में अगर मैं इसी को बापस चेक करूं तो आप देखें कि सारी लाइन आपको देखने को मिलेंगी यहां पर किसी भी लाइन का काम नहीं किया गया है अब देखें बापस उसी पर आगया तो जनली ए और बी यह सर्कृट बताया और सारी लाइन दुखाई गई है वी डिडी यहां पर कहां काउंको सा डाटा से तो यह होता आ इसकी को कहते हैं डाटा सीट ऐसाना इसाइगक्सी का कि यहां पर डाटा0 यहां पर डाटा2 वाल रहा है और इहां mae एक reference line है फिर उसके बाद यहां पर VSS में लब ground है देखो RFU क्या होता है तो आप यहां पर RFU को पढ़ सकते हैं कि RFU का मतलब यहां पर क्या लिखा हुआ है तो देखिए यहां पर कोई भी meaning नहीं बताई है आपको मिल जाएगा और इसके अलाबा दिखाऊं तो आपको बहुत सारी चीज दिखाएगी इसके आपको control प्रोडेक्ट इस चर्चर मिल जाएगा कि किस तरह से को रेगुलेटर्स यूज के जाते हैं लॉजिक इसमें कोड लॉजिक आईसियां इसके अंदर लगी हुई है जाचा बोलते हैं लॉजिक नैंड नौर यह सारी इस तरह से आपको इससे प्रोग्राम किया जाता है यहां पर control signal डाटा बस इसकी supply दी जाती है रिसेट की supply दी जाती है विडिडी इसको इंटर्नली इसको एक्टिप करने के लिए दिया जाता है तो बिसिकली इसका जो वर्जन होते थे वह 4.1 4.2 इस तरह के इसके वर्जन होते थे 4.4 बिसिकली अभी जो 5.1 5.2 यह 5.3 जो वर्जन आ रहे हैं तो 5.1 जैसे की सबसे आ पैड बिल्कुल सेव है आपका मोबायल बिल्कुल सेव है आप निकाले इसको रिप्रोगाम करेंगे बाफस लगाइए और अकर रिप्रोग्रमomes नहीं आती है और फ्लैसिंग आती है तो आप आपको जोइन की जे इस दुलीकर और अच्छे नालेज कि लिए उस चीजब ऑ बीजे 153 का डाटा स्ट्रचर समझ कर आयोग कि आपको अच्छा लगा हो और दोस्तों यहां पर और भी डाटा स्ट्रचर में इसको बहुत डीब लेवल पर आपको समझा सता हूं मैंने यहां आला कि एक और यहां पर उपन किया था जो पुराने सर्किट में लगा होता जैसे एक सैमसंग का आई सर्किट है आप देख सकते हैं कि यहां पर किस तरह से पुल-फ रजिस्टर का यूस किया जाता था पहले डाटा में और अभी के डेट में यह एंसी हो जाते हैं क्योंकि डाटा को एक रजिस्टर पुल-फ रजिस्टर लगाया जाता है 1.8 में यह जो प्रोटोकॉल होते हैं यह प्रोटोकॉल समझना भी बहुत ज़्यादा जवरी है बहुत साही लोग सोचते हैं कि सब्सक्राइब क्लॉक की लाइन को जंपर मारा जा सकता है कमांड की लाइन को जंपर नहीं मारा जासता है तो जो रजिस्टर है उसका जो रजिस्टर को आप 10K के साथ चेंज करना है और क्लॉक में जो रजिस्टर होता है वह ट्विटी से 22 अधरी इस तरह के ओम सकते हैं तो आप उसको अटा के बिलकुल जम पर मार सते हैं वीडो लंबा हो गया मैं हमें साह स बन जाएगी तो अपनी लाइब बनाएगे सा टेलीकॉम जोइन की जाए थैंक यू वरी मुच इस वीडियो को लाइक कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए थैंक यू वरी मुच अबी तब कोई यूटुब में नी बताया हूँ क्या ना में आपका आप ? अबी मजrows क्या करने वाले है तो भी 57 अभी एप क्या करने वाले हैं ? कौन क्या करने वाले हूँ ? नीतरा फोले हैसे मईkay Y1 ना यही ? जी तो भी आपक इसका ओलने वाले हूँ कर दो कि अ कर लंगा लोड़ोत को कर दो जॉबें का हम भी जडाओे, आप रहा लोग में, कर दो दो आपका लोगा है तो लोगा है वे तो इनका जडा है जो कैसा रहा हृएया का दो दोगा है